नमस्कार, Achievers ICS Academy के इस ओनलाइन प्लेटफोर्म पर आप सभी का स्वागत है Quick Revision Series में आज हम देखेंगे भारती सम्विधान की प्रस्तावना, विसेस्ता और सम्विधान के सुरूत तो चलिए सुरू करते हैं सम्विधान की प्रस्तावना इसमें लिखा गया है हम भारत के लोग, भारत को एक संपुर्ण प्रभुत्व संपन, समाजवादी, पंथ निर्पेक्ष, लोक तंतरात्मक गणराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को समाजिक, आर्थिक, राजनेतिक, न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंतरता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए द्रिड संकल्पित होकर आज तारीक 26 नवंबर 1909 को एतत द्वारा इस समिधान को अंगेकरित, अधिनीमित और आत्मर्पित करते हैं अब हम प्रस्तावना में दिये गए सब्दों का मतलब देखेंगे सबसे पहले इसमें लिखा गया है हम भारत के लोग इसे अमेरिकी स्वतंदर्ता की गोशना से अपनाया गया है इसका आसा है कि भारत के लोग ही वह सक्ति हैं जो समविधान को सक्ति प्रदान करते है भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न तो प्रभुत्व संपन्न का आसा है भारत ना तो किसी अन्य देश पर निर्भर है ना ही अन्य किसी देश का डोमिनियन है अर्थात भारत अपने आंत्रिक और बाहि मामलों में स्वतंत्र है समाजवादी प्रत्येक भारती नागरिक को यह मसूस हो कि वे सभी एक समान है भारती समिदान समाजवादी समानता की बात करता है पंथ निर्पेक्ष पंथ निर्पेक्ष का आसा है कि सभी धर्म समान है और उन्हें सरकार का समान समर्थन प्राप्त है राज किसी विशेश धर्म को नहीं मानेंगे लोक तंत्रात्मा गणराज बनाने के लिए लोक तंत्र का आसा है जनता द्वारा जनता के लिए सासन और गणराजी का आसा है राष्ट का प्रमुख वनसा नुगत नहीं होना अर्थात किसी राष्ट का प्रमुख जनता द्वारा चुना जाता है तो वह राष्ट गणराजी कहलाएगा तथा उसके समस्त नागरिकों को समाजिक, आर्थिक, राजनेतिक, न्याय, विचार, अभिवक्ति बारति सम्विदान तीन तरह के न्याय की बात करता है समाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनेतिक न्याय समाजिक नयाय से आसे जाती, धर्म, लिंग के अधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा आर्थिक नयाय से आसे संपदा, आय, संपत्ति, आधी अधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा राजनेतिक न्याय से आसे हर व्यक्ति को समान राजनेतिक अधिकार प्राप्त है विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंतरता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त करने के लिए स्वतंतरता से आसे व्यक्ति को विकास के अवसर प्रदान करना प्रत्य एक व्यक्ति बिना किसी रूख टोके अपने अनुसार किसी भी धर्म को अपना सकता है, उसकी उपास ना कर सकता है और उस पर आस्था रख सकता है अवसर की समानता से आसा है, समाजिक, आर्थिक, राजनेतिक छेत्रों में सरकार द्वारा समान अवसर प्रदान किया जाना उधारन के तौर पर किसी सास की पदपर नियुक्ति के पहले प्रतियोगी परिक्षा का आयोजन किया जाना अवसर की समानता का एक उधारन है तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्टर की अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए तो व्यक्ति की गरिमा से आसा है कि प्रत्येक व्यक्ति को गरिमा पुर्ण जीवन जीने का धिकार है और राश्र की अखंडता बढ़ाने के लिए या सुनिश्चित करने के लिए से आसा है कि भारत विविधताओं वाला एक देश है इसलिए भारती समिधान में भारत की अखंडता बनाये रखने की बात कही गई है और बंधुता का आसे भाईचारे की भाउना हमारा समिधान एकल नागरिक्ता के माध्यम से भाईचारे की भाउना को प्रोथसाहित करता है द्रिड संकल्पित होकर आज तारीक 26 नवंबर 1949 को एतत द्वारा इस समिधान को अंगीकृत, अधिनीमित और आत्मर्पित करते है 26 नवंबर 1949 समिधान को अपनाने की तीथी को इंगित करता है अब हम एक बार समिधान की प्रस्ताहोना को पुना पढ़ेंगे उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया होगा हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोक तंतरात्मक ग्रणराज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को समाजिक, आर्थिक, राजनेतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विस्वास, धर्म और उपासना की स्वतंतरता, प्रतिष्ठा और अवसर की समानता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधूता बढ़ाने के लिए दृड संकल्पित होकर आज तारीक 26 नवंबर 1949 को एतत द्वारा इस समविधान को अंगिकृत, अधिनेमित और आत्मर्पित करते हैं अब हम भारती समविधान की विशेस्तनाएं देखेंगे यह विश्व का सबसे बड़ा लिखित समविधान है जिसमें कुल 395 अनुच्छेद, 22 भाग और 12 नुसूचिया है भारत का समविधान प्रभुत्व संपन्द, लोक तंतरात्मक गणराज्य है भारती समविधान में समाजवादी और पंथ निर्पेक्ष तत्वों को अपनाया गया है भारत का समविधान संसदी सरासन प्रणाली को स्विकार करता है अनुच्छे 368 के द्वारा साधारण एवं विसेज बहुमत के द्वारा समविधान में संसुधन किया जा सकता है अताहिया कठोर भी है और लचीला भी है स्वतंत्र नियाय पालिका का प्रवधान भी भारती समविधान में किया गया है भारत का सम्विधान नागरिकों को मूल भूत अधिकार प्रदान करता है साथ ही साथ नागरिकों को कुछ मूल करतवे भी निर्दारित करता है भारत का सम्विधान निती निदेशक तत्वों को सामिल करता है जिसे से लोक कल्यानकारी राजी की स्थापना की जा सकती है बारती सम्विधान में अपात कालीन उपबंद अनुचे 352, 356 और 360 का भी प्रावधान किया गया है बारती सम्विधान में सक्ती के विकेंदरी करण हेतु, पंचायतों की स्थापना का प्रावधान किया गया है, अनुचेत 40 इससे संबंदित है सार्वभामिक मताधिकार का प्रावधान भी किया गया है, इसके लिए मत देने की नियूंतम आयू 18 वर्ष निर्धारित की गई है बारत का सम्विधान अलप संख्यकों और पिछडे वर्गों के विसेश प्रावधान भी करता है, अनुचे 330 से लेकर के 342 में अलप संख्यक और पिछडे वर्गों के लिए विसेश प्रावधान किये गये है बारत के सम्विधान में हिंदी को राजभासा बनाया गया है जिसकी लिपी देवनागरी लिपी है बारत का सम्विधान इकात्मक की ओर जुका हुआ संगात्मक सासन है इकात्मक की ओर जुका हुआ संगात्मक सासन अनुचेद एक के नुसार भारत राजियों का एक संग है और संगात्मक्तत्व के अंतरगत दो सरकार संविधान की सर्वोच्चिता लिखित संविधान केंद्र और राजियों के बीच सकतियों का बटवारा स्वतंत्र न्यायपालिका और द्वी सदनी व्यवस्था को सामिल क जबकि एकात्मक तत्व के अंतरगत, एक ससक्त केंद्र, एक सम्विधान, एकल नागरिक्ता और एकल न्यायपालिका का प्रावधान किया गया है, राज्यों को संग से अलग होने का धिकार इसमें नहीं दिया गया है, राज्यों को समान धिकार का सिध्धान नहीं दिया गया अवसिष्ट सक्तियां और अपात कालन के समय सक्तियां केंद्र के पास नहीद की गई है अब हम देखेंगे भारती समविधान के स्रोत मूल स्रोत 1935 का भारत सासन दिनियम है इसके लावा ब्रिटेन, अमेरिका, दक्षिन अफरिका, आयरलेंड, और्श्रेलिया आदि कई देशों से भारती समविधान में तत्वों को अपनाया गया है मूल स्रोत 1935 का भारत सासन दिनियम है इसके बाद है ब्रिटेन, ब्रिटेन से जिन चीजों को अपनाया गया है वो है संसदी सासन प्रणाली, विधी का सासन, एकल नागरिक्ता, विधी अर्थात कानुन निर्मान की प्रक्रिया, मंत्री मंडल प्रणाली, विधाईका में अध्यक्ष का पद और उसकी भूमी का और सरवाधिक मत के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला इन सारी चीज़ों को ब्रेटेन से अपनाया गया है अमेरीकी संविधान से जिन तत्म को अपनाया गया है वो है मौली क अधिकार, नयाइक बुनरावलोकन, संविधान की सरवचिता, स्वतंत्र, नयाएपाली का आइलेंड के समिधान से अपनाया गया है निती निदेशक तत्मों को, राश्रपती की निर्वाचन पद्धती, राज्य सभा के सदस्यों का मनुनेयन कनाड़ा से अपनाया गया है संघात्मक सासन विवस्था, अवसिष्ट सक्तियों का सिद्धान्त, संग और राज्यों के बीच सक्तियों का विभाजन और श्रिल्या से अपनाया गया है समवर्ती सूची को और संसदी विसिसाधिकार जापान से अपनाया गया है। विधी द्वारा इस्थाभित प्रक्रिया अनुचे दिक्किस की सब्दावली। रूस से अपनाया गया है मौलिक करतवी को। दक्षिन अफ्रिका से अपनाया गया है, सम्विधान में संसोधन की प्रक्रिया, अनुच्छे 368 के द्वारा भारती सम्विधान में संसोधन किया जा सकता है, और राज्य सभा सदस्यों का निर्वाचन, ये दोनों चीजे दक्षिन अफ्रिका से अपनाया गया है, जर्मनी स भारती समविधान के सुरूत यहां पर समाप्त हो जाते हैं अब हम कुछ प्रमुख तत्यों को देखेंगे 42 समविधान संसूधन 1976 के द्वारा प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निर्पेक्ष और अखंड़ता सब्द जोड़े गए केशवानन्द भारती 1973 में सर्वोच नियालय ने प्रस्तावना को समविधान का अभिननंग बताया और प्रस्तावना को समविधान का मूल धाचा माना प्रस्तावना को नियालय में प्रवर्तित नहीं किया जा सकता है तो इस प्रकार आज का हमारे ये लेक्चर यही पर समाप्त होता है अगली लेक्चर के लिए बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें